अखिल भारतीय मारवाड़ी महिला मंडल स्थानीय शाखा की बहनों ने दयोदया गौशाला का भ्रमण किया और कुछ समय प्रकृति और हरियाली के साथ व्यतीत किया और अपने नियोजित कार्यक्रम की शुरुआत गोमाता की पूजा आरती के साथ की गई। गोमाता को गुड़ तिल, हरी घास, फल सब्जी और अनाज खिलाया गया। इस अवसर पर गौशाला के संचालक ने सभी महिलाओं को बायोगैस प्लांट के बारे में लाभ संसाधनों और लोक उपयोगिता की जानकारी देते हुए घर घर गोपालन कर आज के समय में ईंधन की महत्ता और राष्ट्र के विकास में योगदान का परिचय कराया। वहीं दूसरी ओर मातृशक्ति ने बायोगैस प्लांट की प्रक्रिया को देखा और समझा। गौशाला के लिए धनराशि गोसेवा के लिए प्रदान की गई। अंतिम चरण में सबने वहां पर गोप्रसादी ग्रहण कर वन विहार का आनंद भी सामूहिक रूप से लिया। गीतिका काबरा, लता काबरा, सविता काबरा, अनीता पलोड, संगीता राठी, सारिका मालपानी, मधु मालानी, अनीता काबरा, अनुराधा काबरा, ममता काबरा, सरिता मोहता, विधि मुंदड़ा, संगीता राठी, गरिमा काबरा, अनीता मालपानी का सहयोग सराहनीय रहा। शक्कर नदी के किनारे स्थित गौशाला और आसपास की हरियाली और प्रकृति का भरपूर आनंद लिया गया। मारवाड़ी महिला संगठन के द्वारा समाज में गौ संवर्धन और गौ माता के प्रति लगाव के उद्देश्य से उपरोक्त आयोजन की सर्वत्र सराहना की जा रही है। संस्था समय समय पर संस्कारक्षम, लोक रुचि, लोक परंपरा आदि से जुड़े कार्यक्रम कर समाज को एक दिशा देने का प्रयास किया करती है। गाडरवारा से संजय गुप्ता की रिपोर्ट।